धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। एक बड़ा ही दिलचस्प वीडियो आया जिसे मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। किसी ऐसे ही एवं किसी आदमी का वीडियो धाकड़ खबर आपके सामने नहीं रख रहा है जिसको दिलचस्प बता रहा है। बाकायदा दिलचस्प है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के विधायक के मुख से निकले हुए जो हैं अमृत बोल हैं, उनके मुताबिक दावा किया गया है कि अगर आप रोज़ाना सुबह उठकर खाली पेट 50 ग्राम गोमूत्र का सेवन करें तो आपको कोरोना नहीं हो सकता है। और वो इसका सेवन करते हैं इसलिए उन्हें कोरोना नहीं होता। वो खूब पब्लिक मीटिंग को एड्रेस करते हैं, लोगों के बीच में जाते हैं। कौन है विधायक महोदय, ये तस्वीर आपके सामने रखूंगा और साथ ही इसके साथ साथ चार ऐसी तस्वीरें आपके सामने रखूंगा कि लगता है भाजपा के इस विधायक की भाजपा में ही नहीं सुनी जा रही है, क्योंकि भाजपा के विधायक तो कुछ और बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं, मंत्री कुछ और बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं, सांसद कुछ और बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं। वही शायद भाजपा के इस विधायक की बातों का अनुसरण नहीं कर रहे हैं, यानी कि गौमूत्र पीने से वो लोग भी इनकार कर रहे हैं। लेकिन उससे पहले मुझे लगता है ये तस्वीर आपके सामने रखना ज़्यादा बेहतर होगा। इंडियन एक्सप्रेस को इंटरव्यू दिया है जी अमित शाह ने, बंगाल चुनाव में व्यस्त हैं, उसमें से अपना बिजी टाइम निकाल के उन्होंने इंटरव्यू दिया। इंटरव्यू में पत्रकार ने सवाल पूछा कि एक बात बताइए साहब, ये इतना चुनाव करा रहे हैं, इतनी भीड़ जुट रही है आपकी रैलियों में, इससे तो कोरोना फैल रहा होगा। तो उन्होंने जवाब दिया, भैया एक बात बताओ, बंगाल में तो चार हज़ार केस हैं, महाराष्ट्र में तो साठ हज़ार का आंकड़ा पहुँच चुका है, तो इसका मतलब क्या है, महाराष्ट्र में तो चुनाव हो नहीं रहे हैं, वहाँ कोरोना क्यों फैल रहा है? इससे कंपेयर मत कीजिए, जो है चुनाव होने से, भीड़ जुटने से, रैलियां होने से इससे कोरोना नहीं फैल रहा है बंगाल में। इस तरीके का जवाब उन्होंने दिया है। ये जनसत्ता की कटिंग जो इंडियन एक्सप्रेस का हिंदी एडिशन है उसके जरिए हमने आपके सामने रखी। अब एक दिलचस्प वीडियो आपके सामने रखने जा रहा हूं, पहले वो देख लीजिए, फिर नेताजी का बयान आपके सामने रखेंगे और उनके जो समकक्ष, मतलब उनके जो विधायक हैं उन्हीं के लेवल के हुए ना जी, वो इस मामले पर किस तरीके का रिएक्शन दे रहे हैं या क्या अपनी बातों से रिएक्शन रूपी प्रतिक्रिया दे रहे हैं, वो भी आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे।
पीछे जाओ, पीछे जाओ, हाँ, पीछे जाओ। अरे पीछे जाओ ना।
पूरा काला हो गया।
देख लिया आपने, ये वीडियो है मध्य प्रदेश के इंदौर का। जी हाँ, उसी मध्य प्रदेश का जहाँ शाम दाम दंड भेद के आधार पर शिवराज सिंह चौहान ने सत्ता हथिया ली, कांग्रेस के 22 विधायकों से इस्तीफा दिलवा दिया और वो बन गए चौथी बार सीएम। उसी मध्य प्रदेश से ये खबर आ रही है। इंदौर से इस खबर के सामने आने का मतलब ये है कि ऑक्सीजन का टैंकर है, वहाँ पे टैंकर की पूजा करवाई जा रही है। बड़े अच्छे तंत्र मंत्र के ज़रिए जो है तमाम तरीके से बताया जा रहा है कि चार घंटे तक दो जगह इस टैंकर को रोका गया, जिसकी वजह से ये अस्पताल तक पहुँचने में काफ़ी देर हो गई। बता दें आपको, कल ही खबर आई थी कि मध्य प्रदेश के शहडोल में ऑक्सीजन की कमी के कारण 12 लोगों की मौत हो चुकी है। उससे पहले जबलपुर से भी खबर आई थी कि वहां भी ऑक्सीजन की कमी के कारण कई लोगों की मौतें हो चुकी हैं, लेकिन भाजपा वाले लोग टैंकरों को रोक रोक के उनकी पूजा कर रहे हैं। लगता है इनका चरित्र वो बन गया है। एक फोटो एक बार सामने आया था कि एक लड़का कब्र खोद रहा है और सेल्फी खींच के फेसबुक पर डाल रहा है कि मैं अपनी माँ की कब्र खोद रहा हूँ। तो उस फोटो को देख के मुझे बड़ा गुस्सा आया। वैसा ही कुछ लगता है भाजपा के नेताओं का भी चरित्र हो गया। कल को ये शमशान घाट में लाशें जलाएंगे, लाशें जलाते हुए कहेंगे देखिए आज हमने इतनी लाशों को फूंक डाला है, रिकॉर्ड कायम कर दिया। या किसी कब्रिस्तान में जाएंगे, वहां लाशों को दफनवाएंगे, कहेंगे देखिए आज हमने इतनी लाशों को दफनवा दिया या इतनी हमने चिताएं सजवा दी हैं, इतनी हमने कब्रें खुदवा दी हैं। शायद उसका भी ये चित्रण करने लग जाएं, क्योंकि बेशर्मी तेरा आसरा। लेकिन इस वीडियो में जो दिखाई दे रहे हैं वो हैं कैलाश विजयवर्गीय के बेटे, विधायक हैं, जो बैट लेके सीधा उसको पीटने चले गए थे नगर निगम के कमिश्नर को। तस्वीर याद है ना आपको? आकाश विजयवर्गीय उनका नाम है। सांसद शंकर लालमणि भी इस मौके पे बताया जा रहा है मौजूद हैं। यही नहीं, यहाँ का जो कलेक्टर है वो भी यहाँ मौजूद है, मनीष सिंह। अब क्या करे, कलेक्टर को भी पता है सांसद बीजेपी का खड़ा है, विधायक बीजेपी का खड़ा है, उसे अपनी औकात का अंदाज़ा है, तो वो भी मजबूरी में खड़ा हो ही जाएगा। या इसलिए खड़ा हो, साहब थोड़ा जल्दी कर लो, टैंकर को लेके जाना, मेरी बड़ी दिक्कत है, अस्पताल वाले मुझे फ़ोन बजा रहे हैं, वहाँ पे ऑक्सीजन पहुँच जाए, ये इसलिए शायद खड़ा हो। लेकिन हमें नहीं पता किस लिए खड़ा है। हमने अपने आइडिया से तमाम चीज़ें आपके सामने रखी। अब शुरुआत करते हैं उस पहली तस्वीर के साथ जिसमें भाजपा विधायक ने दावा किया है 50 ग्राम गोमूत्र रोजाना सुबह उठकर पीने का। तो बलिया उत्तर प्रदेश का एक जिला है, बैरिया यहाँ की एक विधानसभा सीट है, वहाँ से बीजेपी के विधायक है सुरेंद्र सिंह राजपूत। अपने बड़बोलेपन के लिए जाने जाते हैं, आए दिन कुछ ना कुछ बयान देके चर्चाओं में बने रहते हैं। ये अलग बात है कि आदित्यनाथ योगी राजपूत मुख्यमंत्री होने के बाद भी सुरेंद्र सिंह राजपूत अभी तक मंत्री नहीं बन पाए। लगता है उनका ये सपना अधूरा ही रह जाएगा। पर कुछ लोग कह रहे हैं कि पंचायत चुनाव के बाद शायद इनको मंत्री बना दिया जाए। ये कह रहे हैं कि रोज़ाना 50 ग्राम गोमूत्र पीजिए और कोरोना भगाइए। और वो खुद पब्लिक मीटिंग में जाते हैं, पब्लिक के बीच रहते हैं, उन्हें कभी कुछ नहीं हुआ है।
और मैं तो कोरोना के ऊपर पहले भी कहा था, अपना व्यक्तिगत जीवन का अनुभव मैं समाज में आज भी, मैं बैरिया विधानसभा क्षेत्र और पूरे बलिया के लोगों से भी मैं प्रार्थना करना चाहूँगा कि बंधुओं, अपने पुरातन चिकित्सीय परंपरा पर गर्व करना चाहिए। और मैं तो अपना अनुभव लगभग 25 वर्ष का अनुभव शेयर कर रहा हूँ कि जितना जो रोग प्रतिरोधी क्षमता बढ़ाने की ताकत जितना गौ गौमूत्र में है और गौ गाय के दूध में है, उतना किसी भी तत्व में नहीं है। इसलिए मैं सभी लोगों से प्रार्थना करता हूँ, हाथ जोड़ के प्रार्थना करता हूँ कि मैं स्वयं एक दिन भी समाज से अलग नहीं रहा हूँ, चाहे जितना भी कोरोना का महा महाप्रलय क्यों ना आ गया हो, लेकिन मैं समाज के बीच में ही रहा हूँ और समाज की सेवा किया हूँ और मुझे कोई भी परिस्थिति प्रभावित नहीं की है। इसलिए मैं अपने अनुभव को आप तक शेयर करके मैं प्रार्थना करता हूँ कि सभी लोग सभी लोग जो है गाय का दूध पिएं, गोमूत्र का हो सके तो सेवन करें। खाली पेट जो है 50 ग्राम गोमूत्र का सेवन करने वाले व्यक्ति को कोरोना वगैरह प्रभावित कम ही बिल्कुल नहीं करेगा, मुझे ऐसा विश्वास है।
सुन लिया आपने। अब इसी के चलते आपके सामने एक दूसरी तस्वीर रखना ज़्यादा बेहतर होगा जो इन्हीं के एक विधायक से जुड़ी हुई आ रही है। विधायक का इलाज नहीं करा पा रही है योगी सरकार। जी हाँ, ये कहते हुए विधायक के बेटे ने एक ट्वीट किया कि अपने फेसबुक पे पोस्ट किया कि अपने ही विधायक का इलाज नहीं करा पा रही है योगी सरकार, जिसके बाद खबर आई कि स्वास्थ्य विभाग ने कहा कि आप इनको लेके नोएडा के यथार्थ हॉस्पिटल पहुंच जाइए और वो लेके निकल गए। यथार्थ हॉस्पिटल में उनको भर्ती कर दिया गया, अब उनका वहाँ पे इलाज चल रहा है। लेकिन मामला क्या है वो जान लीजिए। बरेली जिला है उत्तर प्रदेश का, नवाबगंज यहाँ विधानसभा सीट है। ये वही नवाबगंज है जब पंचायत चुनाव यानी कि नगर पालिका के चुनाव होते तो बीजेपी का जो जिला अध्यक्ष है रविंदर सिंह, जब उसकी साली नवाबगंज से हार गई तो उसने एसडीएम को थप्पड़ जड़ दिया। एसडीएम की औकात नहीं हो पाई, बीजेपी जिला अध्यक्ष के खिलाफ कोई एफआईआर दर्ज करा पाता, क्योंकि खून सूख जाता है इनके सामने उनका। बाली वाली स्थिति होगी, जानते हैं ना, रामायण तो आपने देखा होगा कि जैसे बाली सामने आता था वैसे सामने वाले की ताकत आधी हो जाती थी। तो यहाँ भी लगता है भाजपा के नेता जब सामने आते हैं तो पुलिस वाले, प्रशासनिक अधिकारी जो हैं उनकी ताकत आधी रह जाती है। तो यहाँ कि नवाबगंज सीट से विधायक हैं केसर सिंह गंगवार, 12 तारीख को वो कोरोना पॉजिटिव हो गए, दो दिन उन्हें मेडिकल हॉस्पिटल में रखा गया। उसके बाद उनको जो है प्लाज्मा की ज़रूरत पड़ी, उन्होंने अपील भी जारी की। कुछ एक हल्द्वानी शिक्षक सामने आया, उसने प्लाज्मा भी दे दिया बी पॉजिटिव, लेकिन उसके बाद भी इनकी हालत में सुधार नहीं हुआ। तो इनके बेटे विशाल ने जो है फेसबुक पे लिख दिया कि मैंने सीएम आवास पर, सीएम ऑफिस पर फ़ोन किया, कोई रिप्लाई नहीं मिल रहा है, कोई फ़ोन नहीं उठा रहा है। बीजेपी अपने संक्रमित कोरोना विधायक को भी नहीं बचा पा रही है, उसको इलाज नहीं दिलवा पा रही है, तो अंदाज़ा लगाया जा सकता है पूरे प्रदेश की क्या व्यवस्था है। इसके बाद खबर आई कि विधायक को जो है नोएडा के यथार्थ अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है, जहां उनका इलाज चल रहा है। लेकिन यहाँ सवाल यही कि भैया सुरेंद्र सिंह राजपूत ने कहा कि 50 ग्राम रोजाना गोमूत्र पिला दो, अस्पताल जाने की क्या ज़रूरत है। अगली तस्वीर की तरफ चलते हैं। ये तस्वीर गाजियाबाद से आ रही है। बीके सिंह को जानते होंगे, पूर्व जनरल रह चुके हैं, वर्तमान समय में राज्य मंत्री हैं, पिछली बार भी राज्य मंत्री थे, फुल फ्लैज मिनिस्टर ना पिछली बार बनाए गए थे ना इस बार बनाए गए हैं।
अपनी डेट ऑफ बर्थ को लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए तो साहब मैं तो एक साल अभी और जॉब करूंगा। छोड़ दीजिए उस खाने को, असल मुद्दे की बात करते हैं। तो इन्होंने एक ट्वीट कर दिया कि कोई मेरे भाई को बेड दिलवा दे, इस तरीके का इन्होंने ट्वीट कर दिया, जिसके बाद पूरे गाजियाबाद में हड़कंप मच गया। पता लगाया गया कि कहाँ है इनका भाई जिसकी हालत ख़राब है, कोरोना से वो परेशान है और उसको अस्पताल में भर्ती कराया जाए। भर्ती करा दिया गया। प्रशासन ने कहा कि जिसके बारे में सांसद महोदय ने जानकारी दी थी उनको अस्पताल में बेड दिलवा दिया गया। लेकिन कुछ ही देर बाद वीके सिंह ने इस ट्वीट को डिलीट कर दिया। कहा मैंने अपने भाई के लिए नहीं मांगा था, सब जनता वाले मेरे भाई हैं, ये तो मैंने उस पीड़ित भाई की तरफ से किया था जो अपने भाई को लेकर अस्पताल के बाहर धक्के खा रहा था, उसको बेड नहीं मिल पा रहा था। लेकिन बड़ा सवाल यहाँ पे यही है कि वीके सिंह एक तो बेड नहीं दिलवा पा रहे हैं, ट्वीट करके आम तरीके से बताना पड़ रहा है ताकि प्रशासन पे दबाव बन जाए, ये एक तरीका हो सकता है। दूसरा तरीका ये है कि पहले अपना भाई बताया और बाद में इनकार कर दिया, तो ट्वीट को डिलीट करने की क्या ज़रूरत थी? अगर मान लीजिए आपने किसी और को ही भाई मान के ट्वीट किया था तो डिलीट करने की क्या ज़रूरत थी? तीसरा ये कि सुरेंद्र सिंह राजपूत को शायद सुना नहीं है, ये भी ठाकुर हैं वो भी ठाकुर हैं, सुन लेना चाहिए था, इन्हें भी ये फार्मूला देना चाहिए था कि भैया 50 ग्राम गोमूत्र पियो और कोरोना भगाओ, टेंशन मत लो, कौन डॉक्टर, कौन अस्पताल, कौन बेड, कौन ऑक्सीजन, कौन रेमडेसिविर इंजेक्शन। अब अगली तस्वीर की तरफ चलते हैं। दो पुरानी तस्वीरें हैं ये, इसलिए हमने सबसे आखिर में इनको शुमार किया है। यहाँ पे हम योगी सरकार के एक मंत्री का हाल आपके सामने रखेंगे और एक विधायक का हाल भी आपके सामने रखेंगे। और इन दोनों के बयान जो हैं वो सुरेंद्र सिंह राजपूत द्वारा दिए गए बयान में आप ढूंढने की कोशिश कीजिएगा। लखनऊ में एम्बुलेंस नहीं मिल पा रही है, घंटों घंटों तक एम्बुलेंस नहीं मिलती है, कोरोना की रिपोर्ट नहीं मिलती है और यहाँ पर स्वास्थ्य सेवाएं लगता है चौपट हो गई हैं। सीएमओ को फ़ोन करते हैं वो उठाता नहीं है, फिर मंत्री को फ़ोन करते हैं उसके बाद वो फ़ोन उठा लेता है लेकिन कोई कार्रवाई नहीं कर पाता है, हाँ हूँ करके रह जाता है। ये तमाम चीज़ें लिखते हुए योगी सरकार के कानून मंत्री ब्रजेश पाठक ने खुला पत्र लिख दिया अपर मुख्य सचिव को। तो यहाँ उन्होंने पत्र में जो आधार बनाया वो कहा कि पद्मश्री योगेश प्रवीण की ऐसे ही एम्बुलेंस ना मिलने के कारण मौत हो गई, मैं काफ़ी कोशिश करता रहा लेकिन उनको एम्बुलेंस नहीं दिलवा पाया। तो अभी यहाँ ब्रजेश पाठक को सीखना चाहिए सुरेंद्र सिंह राजपूत से कि भैया गोमूत्र की सलाह क्यों नहीं दी है, आप ही की पार्टी का विधायक कम से कम आप तो अनुसरण करो। अब ये दूसरी तस्वीर देखिए, ये आ रही है एक व्यापारी की मौत के बाद मिर्ज़ापुर की नगर सीट से रत्नाकर मिश्रा जो बीजेपी के विधायक हैं उनका गुस्सा भड़क गया। ब्रजेश पाठक जो मंत्री हैं वो तो पत्र ही लिख रहे थे, इन्होंने तो बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आरोप लगाए कि भैया जो सरकारी अस्पताल में है उसमें लूट खसोट का धंधा जारी है। एक व्यापारी बीमार हो गए, उनके परिवार के लोग उन्हें अस्पताल में लेके गए लेकिन उनको भर्ती नहीं किया गया। मैं खुद गया, बाद में उनको किसी तरीके से भर्ती कराया गया लेकिन उनकी मौत हो गई। उसके बाद डॉक्टरों ने जो कराया वो बहुत ही शर्मनाक है। परिवार के लोगों से ही डेड बॉडी को सील करा दिया। आपको बताइए, कोरोना पेशेंट जो होता है उसकी मौत हो जाने के बाद डेड बॉडी को सील करके उसके परिवार के लोगों को दिया जाता। यही नहीं, उसके परिवार के चार लोगों से ही डेड बॉडी को एंबुलेंस तक रखवाया। इस पूरे मामले को लेकर वो आदित्यनाथ योगी से शिकायत करेंगे। लेकिन यहाँ रत्नाकर मिश्रा से भी सवाल है कि भैया आदित्यनाथ योगी जी से शिकायत करने की ज़रूरत क्या है? आप सब मरीजों को कहो, जैसे सुरेंद्र सिंह राजपूत ने कहा है कि गौमूत्र 50 ग्राम रोजाना सुबह को पिएं और पिलाएं, कोरोना भाग जाएगा। आप बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।